जुड बोल रहे थे न ढड़ाकुर उस टैम पे लोगों को उन्होंने बेवकुप बनाया वसे की जनता को पहली बात तो ऐसा है कि उन्होंने कहा था कि आपके इंटर्वु में कि ओ पानी भरेगा ने होल्डिंग पॉइंट लेंगे यो लेंगे ओ करेंगे आला ना करेंगे लेकिन उन्होंने एक साल के अंदर कितने होल्डिंग पॉइंट लिये एक भी होल्डिंग पॉइंट उन्होंने तावे में लिया नहीं क्यों नहीं लिया क्योंकि होल्डिंग पॉइंट जिनके है जिनकी जगह है उनको टीडियार देना पड़ेगा और टीडियार देंगे रुपया खर्चा किया था 19-20 में यह खर्चा 14 क्रोड के उपर गया था और 20-21 में नए आयुपता आया है उन्होंने नाले सफाई में लेकिन पानी भरने के बाद तुरंद उसका निचरा भी हो गया है पानी का निचरा और रही बात पानी भरा था तभी हिते नड़ा कुरुप कहा थे जनता से मूँ चुपा के भाग रहे थे खुद आयुपता रोड पे आके कई जगे पे घुम रहे थे आधिकारियों को उन्होंने डाटा भी है कई जगे पे पानी भरने का कारण उस धून रहे थे अभी चार मेना पहले आयुपत लिए रोड पे ऊतर गये पानी भरा था तो उसका निचरा कैसा होएगा क्यों बेवकुब बनाने के लिए वसाई की जन्ता को उनोंने बेवकुब बनाये देखिए जैसा वसाई का किनारा है वैसा केरल का भी किनारा है केरल म JEFF पानी भरता था केरल में कई जगे पर ऐसे holding पूइंट ब़िये हैं मैं खुच जाकर वाँ केरल में अभ्यास किया है। हीते ने ठाकूर साल में एक बार केरल जाते हैं वह कंपकर जाते हैं उनकों मालुम हैं लेकिन उन्होंने कभी वसई की जनता के जो पानी भर रहा है उसके अभ्यास के लिए कभी गए क्या केरल तो ने गए दूसरी बात केरल में पानी जो भरता था वैसा पानी अपने इदर भी भरता था अपने इदर भर रहा है लेकिन केरल में अभी पानी भरता नहीं पानी भरने का मुल जो उसके जो पानी जानी के जो स्तोत्र थे वह काडी थी बड़े-बड़े बड़े नदिया जैसे नाले थे आज अभी क्या होएं वह सम्मुंदर से वह बहुत आती थी वहां पर रेति का बंदर था आज पोसिशन ऐसे वहां पर कि वह खाड़ी को उन्होंने बॉक्स ताइब नाले में डायवट कर दिया है तो किसके फाइदे के लिए कि यह जनता को मालूम है तो मैं तो आईत्त साब को एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं वसरी की जनता के तरफ से वसरी की जनता की मांग है कि जितने में पुराने नाले हैं वो नाले को पुनर जीवित करना चाहिए